So hi hello how are you guys, I hope कि सब लोग बहुत अच्छे हैं, ठीक है। अब जैसा कि सभी लोगों को पता होना चाहिए, हम लोग समरी डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और ये समरी किसकी डिस्कस डिस्कस कर रहे हैं भैया? A brief history of modern India, जो कि spectrum की किताब है, ठीक है। ये यूपीएससी की फील्ड में, यूपीएससी का जो एग्ज़ाम होता है, यूपीएससी सिविल सर्विस एग्ज़ाम जो होता है, यूपीएससी सीएससी का, उसकी फील्ड में ये बहुत ही अच्छी modern history के लिए मानी जाती है ये किताब, ठीक है। तो हम लोग इसमें चैप्टर फोर देख रहे हैं और India on the eve of British British conquest, ठीक है। यानी इस चैप्टर में मेनली क्या बात हो रही है कि भैया जो ब्रिटिश वाले हैं, जो ब्रिटेन वाले, जो अंग्रेज़ हैं, वो भारत को ग़ुलाम बनाने वाले हैं, ठीक है। तो भारत को जो ग़ुलाम बना रहे थे अंग्रेज़, ठीक है, उस टाइम पर पूरे इंडिया में हम लोग बोलें तो कौन सा एम्पायर था? मेनली हम लोगों का Mughal Empire था, ठीक है। और भी छोटे-मोटे रजवाड़े थे, लेकिन जो मेनली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो पूरे भारत में फैला हुआ था वो कौन सा एम्पायर था? Mughal Empire था, ठीक है। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने देख लिया था कि कैसे Mughal Empire का decline हुआ था, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। हम लोगों ने ये सब कुछ देख लिया था कि Mughal Empire क्या है भैया, decline कैसे हुआ था। मेरी कहने का मतलब ये है, इस बात को समझिए कि मान लीजिए ये आपका मकान है, ठीक है, ये आपका मकान है और इसमें एक कमज़ोर आदमी रहता है और आप ठहरे ताकतवर आदमी, तो जाहिर सी बात है कि आप क्या करेंगे कि इस कमज़ोर वाले को मार पीट के भगा देंगे और इस मकान पर, घर पर क्या करेंगे, कब्जा कर लेंगे, ठीक है। तो बस ये समझ जाओ कि ये जो कमज़ोर है ना, ठीक है, ये कमज़ोर जो आदमी दिख रहा है, ये समझ जाए कि कौन है, ये है भैया Mughal Empire, ठीक है। और ये जो पूरा घर दिख रहा है ये कौन है, आपका इंडिया दिख रहा है, हिंदुस्तान, ठीक। और ये जो ताकतवर इंसान है ये कौन दिख रहा है, ब्रिटिश, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि हम लोग इस वीडियो क्लास में क्या देखेंगे कि जब Mughal Empire इस भारत को, ठीक है, पूरी तरीके से छोड़कर ख़त्म हो रहे हैं, अंत हो रहे हैं, तो उस टाइम पे जो भारत की स्थिति थी वो कैसी थी, ठीक है, आज उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये सब तो डिस्कस हो ही गया है, ठीक है। तो आप देखिए कि जैसा कि यहाँ पे ये पॉइंट ही दिख रहा है, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन, यानी कि जब भारत अंग्रेज़ों के अधीन आने वाला था, ठीक है, तो उस समय समाज की क्या स्थिति थी। जैसे आज आप बात करते हैं कि 2021 में आपके देश की क्या स्थिति है, तो आप इसमें हर एक एंगल से देखते हैं ना कि जीडीपी कितनी है, ठीक है, यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर कैसे काम कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो कौन सी है, आप देखते हैं इस तरीके से बात करी जाती है। पॉपुलेशन कितना है, ठीक है, रिलीजन कैसा है, समझ सकते हैं मेरी बातों को, ठीक है। यानी आज की जब प्रेजेंट कंट्री की बात करी जाती है तो आप देख सकते हैं कि इतने सारे डायमेंशन में अपने देश को जानते हैं। तो उसी तरीके से जब अंग्रेज़, ठीक है, इस भारत को गुलाम बनाने वाले थे तो उस समय हमारा भारत किस स्थितियों में था, ठीक है, किन स्थितियों में था, या फिर जब Mughal Empire ख़त्म हो रहा था तो उस समय की जो समाज की व्यवस्था थी वो कैसी थी, ठीक है। तो उसी चीज़ के हम लोग क्या करने वाले हैं, इसमें बात करने वाले हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। तो जैसा कि आप देखें एग्रीकल्चर, अरे भाई एग्रीकल्चर की बात करिए, ठीक है, तो 2021 चल रहा है और आप अभी भी देख सकते हैं कि जो इंडिया है, ठीक है, इंडिया में ऑलमोस्ट 58% की जो पॉपुलेशन होती है वो खेती बाड़ी पर, एग्रीकल्चर पर डिपेंड करती है। आप देख सकते हैं कि आधा से ज़्यादा पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पर डिपेंड करती है, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी किसानों की कितनी अच्छी व्यवस्था हो चुकी है या फिर कितना अच्छा खेती बाड़ी में सुधार आ चुका है, आप देख सकते हैं अभी हाल ही में फॉर्म बिल पर, ठीक है, कितने आंदोलन चल रहे हैं, क्या-क्या इस पे मूवमेंट हो रहा है, आप देख सकते हैं इसके बारे में। मेरे कहने का मतलब ये है कि जब आ, अच्छा, ऐसा नहीं है कि किसानों की स्थिति में सुधार नहीं हुआ है, ठीक है, सुधार तो ज़रूर हुआ है। आज के जो किसान हैं और ये जो एटीन सेंचुरी के जो किसान हैं इसमें बहुत फ़र्क है, ठीक है, लेकिन फ़र्क तो है, लेकिन फिर भी जैसे आम तौर पर सर्विसेज का सेक्टर हो गया, इकोनॉमी में बहुत सारे सेक्टर होते हैं ना, मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर हो गया, प्रोडक्शन का सेक्टर हो गया, उन सब की तुलना में देखा जाए तो जो एग्रीकल्चर का सेक्टर है जो आज भी 2021 में भी बहुत अच्छा सुधार नहीं हुआ है, तो आप एटीन सेंचुरी में क्या ही उम्मीद लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये एटीन सेंचुरी में क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसी समय तो भैया जैसे 1764 हो गया, ठीक है, बैटल ऑफ बक्सर हो गए, 1757 हो गया, ठीक है, बैटल ऑफ प्लासी हो गया, 1761 हो गया, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हो गया, ठीक है। यानी ये सब जो टाइम दिख रहा है ना आपका एटीन सेंचुरी का, इसी समय क्या करे थे अंग्रेज़ पूरी तरीके से भारत को अपनी पकड़ में ला रहे थे, ठीक है। तो देखिए एग्रीकल्चर वही बताया जा रहा है कि एटीन सेंचुरी के टाइम पे या फिर जब अंग्रेज़ भारत को गुलाम बना रहे थे तो उस समय आप देख सकते हैं कि खेती बाड़ी बहुत अच्छी नहीं है, बैकवर्ड एग्रीकल्चर, ठीक है। और यहाँ पे जो किसान है वो काफ़ी मेहनत करते हैं, मजदूरों की तरह से काम करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो किसान है भैया, ये बहुत ज़्यादा जो टैक्स है, ठीक है, रेवेन्यू टैक्स किसको देते थे, सरकार को, स्टेट माने क्या, सरकार, ठीक है, राज्य को देते थे, ज़मींदार को देते थे, जागीरदार को देते थे, ठीक है, और भी रेवेन्यू फार्मर भी उसमें बहुत सारे थे उनको भी देना पड़ता था। मेरे कहने का मतलब क्या है कि जो एक तो जो पीजेंट है, ठीक है, वो बहुत अच्छी खेती कर नहीं पा रहा, लेकिन उसमें से भी उसकी जितनी भी खेती बाड़ी हुई उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा जो टैक्स के फॉर्म में कहें या रेवेन्यू के फॉर्म में, ठीक है, ये कौन-कौन ले ले रहा है, देख सकते हैं आप, स्टेट को चाहिए, ज़मींदार को चाहिए, जागीरदार को चाहिए, ठीक है। यानी कि उस समय आप समझ जाइए कि एग्रीकल्चर की बहुत अच्छी स्थिति नहीं रही है, ठीक।
अच्छा, एक चीज़ ये पॉइंट ज़रूर ध्यान रखेंगे कि जो मुख्य रूप से जो खेती होती थी वो कौन-कौन सी फसलों की या फिर क्रॉप्स की होती थी। चावल उगाए जाते थे, वीट हो गया, शुगर हो गया, पीपर हो गया, स्पाइसेस हो गए, ठीक है, कॉटन, ये सब मुख्य खेती थी। क्या मेरी बातें समझ में आ रही हैं? ठीक है। उसके बाद आप देखिए कि ट्रेड और इंडस्ट्री उस टाइम की कैसी थी। तो ट्रेड क्या है भैया, ठीक ठाक चल रहा है, है ना, फ्लोरिश अच्छा चल रहा था ट्रेड। और ट्रेड में आप देखिए तो कॉटन टेक्सटाइल हो गया, रॉ सिल्क हो गया, ठीक है, इंडिगो हो गया, सॉल्ट पीटर हो गया, ओपियम हो गया, राइस हो गया, वीट हो गया, है ना, कुछ कीमती पत्थर हो गए, ड्रग्स हो गया, ठीक है, मसाले हो गए, यानी कि शुगर हो गया। अच्छी खासी चीज़ों की यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्सपोर्ट हो रहा है। एक्सपोर्ट माने थोड़ा मैं बता दूँ, देखिए जैसे ये हमारा देश इंडिया हो गया, ठीक है, यहाँ पे मान लेते हैं कि ये कौन है, चाइना है। अब देखिए दो देशों के बीच में क्या होता है, बिजनेस होता है, ठीक है, इनके बीच में और इनके बीच में ये जो बिजनेस हो रहा है, तो हम यदि बाहर की देशों से कुछ चीज़ों को मंगाते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंपोर्ट बोलते हैं, ठीक है, इंपोर्ट। और यदि अपने देश से बाहर कुछ भेजते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, एक्सपोर्ट कहते हैं। तो आप बात को समझिए, जब किसी देश की अच्छी इकोनॉमी की बात करी जाती है तो इसका साफ मतलब होता है कि उस देश में कम से कम चीज़ें इंपोर्ट करी जाती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को एक्सपोर्ट किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ढेर सारी चीज़ें अंग्रेज़ों के आने से पहले भारत में एक्सपोर्ट करी जा रही हैं, है ना। यानी इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि जब अंग्रेज़ भारत में आए तो उससे पहले हमारे देश की जो स्थिति थी वो बहुत अच्छी थी। क्यों? क्योंकि यहाँ से हम बहुत ढेर सारी चीज़ों को दूसरे देश में एक्सपोर्ट करते थे। लेकिन जब अंग्रेज़ आएंगे, ठीक है, तो अंग्रेज़ आने के बाद क्या करेंगे भैया, जैसे मान लीजिए ये क्या रहा, ब्रिटेन रहा, ठीक है। तो अब देखिए क्या है, यहाँ पे समझे कि यहाँ से ब्रिटेन से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इंपोर्ट होंगे इंडिया में और यहाँ से बाहर हमारे देश से कम से कम चीज़ों का ट्रेड होगा। तो जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया, ठीक है, कि किसी भी देश से यदि ज़्यादा ट्रेड हो रहा है और उसमें भी मुख्य रूप से एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है, तो यानी वहाँ की जो इकोनॉमी है वो बूस्ट कर रही है, सरप्लस है, बढ़िया है, ठीक है। लेकिन अंग्रेज़ों के आने के बाद क्या हुआ कि हमारी इकोनॉमी पूरे तरीके से टूट गई या तोड़ मोड़ के फेंक दिए, सब लूट लिए। ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि आप देख सकते हैं ये टाइम एटीन सेंचुरी का चल रहा है, ठीक है, और इसी टाइम पे सेवनटीन सिक्सटी के आसपास अंग्रेज़ों के घर में या देश में क्या शुरू हो गया था, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। भैया बात को समझिए, ठीक है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन होने से क्या हुआ कि उनके पास बड़ी-बड़ी मशीनें आ गई। तो जब बड़ी-बड़ी मशीनें आ गई तो वो क्या करते थे कि बहुत ढेर सारे सामान सस्ते दामों पर बना लेते थे। मैन्युफैक्चरिंग की जो कॉस्ट आती थी वो कम आती थी, बहुत ढेर सारे कपड़े बना लेते थे, तरह-तरह की चीज़ों को बना लेते थे और वो हमारे देश में क्या करते थे भैया, वहाँ से भेज देते थे, यानी इंपोर्ट करते थे, हमारे देश में उन सारी चीज़ों को लाया जाता था। तो यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि अंग्रेज़ों के आने के बाद से क्या हुआ कि हमारी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा बर्बाद हो गई। हालांकि जब Mughal Empire था तो उस समय जो इकोनॉमी थी वो फ़िलहाल उतनी बर्बाद नहीं थी, ठीक है।
उसके बाद आप देखें कि यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें दी गई हैं, ठीक है, जैसे कि गोल्ड हो गया, मस्क हो गया, इन सब का भी ट्रेड हुआ करता था, क्लॉथ हो गया, कॉपर हो गया, आयरन, लीड, पेपर हो गया, ठीक है, ये सब भी इंपोर्ट हुआ करता था। आप देख सकते हैं कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री था, यानी जो कपड़ों को बनाने वाली जो इंडस्ट्री थी, ठीक है, वो बहुत अच्छे तरीके से फेमस थी, आगे बढ़ी। और शिप बिल्डिंग भी अच्छा था। अरे भाई सिंपल सी बात है कि उस समय शिप से ही तो क्या होना है, बिजनेस होना है, ट्रेड होना है, ठीक है। तो जो शिप बिल्डिंग का जो काम था, यानी कि अच्छी अच्छी जहाज़ जहाज़ें बनाने का जो काम था वो भी चल रहा था, ठीक है, बढ़िया चल रहा था। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि मेटल इंडस्ट्री भी क्या है, अच्छी बन रही थी, ठीक। मेरे ख्याल से बातें समझ में आई होंगी। उसके बाद एक और पॉइंट देखें हम लोग, एजुकेशन की बात करी जाए, ठीक है, तो एजुकेशन देखिए मेनली पाठशालाओं में होता था, मकतब में होता था, चाटू चाटू पाथिस हो गया, टोल्स हो गया, ये सब हिंदू लोगों को, हिंदू बच्चों के या फिर हिंदू लोगों के पढ़ने की जगह थी, ठीक है। एक बार थोड़ा सा ध्यान रखेंगे नाम, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। पाठशाला हो गया, ठीक है, मकतब हो गया, चाटू पाथिस हो गया, टोल्स हो गए, ये सब इसमें मुख्य रूप से कौन पढ़ा करते थे, हिंदू लोग पढ़ा करते थे। मदरसा हो गया, ठीक है, इसमें कौन पढ़ा करते थे, मुस्लिम पढ़ा करते थे, ठीक है। अच्छा, आज के ज़माने में भी आप देख सकते हैं कि वोमेन एजुकेशन कितना है, ठीक है, काफ़ी कम है, हालांकि सुधार हुआ है लेकिन बहुत कम है, ठीक है। अभी एग्जैक्ट मुझे डेटा याद नहीं आ रहा है, ठीक है, लेकिन फिर भी कम है, तो सेंसस में के रिकॉर्ड में देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वुमेन की एजुकेशन एटीन सेंचुरी में क्या रही होगी आप बताइए, ठीक है, सोच सकते हैं आप। आज भी आप देख सकते हैं कि जो रिजर्व लिस्ट वाले जो कैंडिडेट होते हैं, ठीक है, उनके अंडर में भी एजुकेशन की क्या लेवल है आज के ज़माने में भी। तो एटीन सेंचुरी में आप देख सकते हैं कि जैसे वुमन महिलाओं की स्थिति क्या रही होगी, ठीक है, या फिर वो लोग जो वर्ण व्यवस्था में जो नीचे के व्यवस्था के अंतर्गत आते थे, ठीक है, उन लोगों की क्या एजुकेशन की व्यवस्था रही होगी, ठीक है। मेरे कहने का मतलब क्या है कि बस ये समझ जाओ कि ये जो कुछ भी पढ़ाई लिखाई की बात करी जा रही है ना कि हिंदुओं में ये होता था, मुस्लिमों में ये होता था, ठीक है, मेनली वो जो अपर कास्ट के लोग थे या तो जो अमीर लोग थे, रईस लोग थे, रजवाड़े लोग थे, वही लोग पढ़ पाते थे, सब लोग नहीं पढ़ पाते थे, ठीक है। यानी पढ़ाई लिखाई का विकास कैसा है, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ था, एजुकेशन भी बहुत अच्छा उस टाइम पे नहीं था, ठीक है। उसके बाद आप ये पॉइंट देखें तो यहाँ पे सीधे लिखा है absence of the study of science and technology and geography. अरे भैया सिंपल सी बात है, एटीन सेंचुरी में, ठीक है, साइंस टेक्नोलॉजी कैसी रही होगी खुद से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी नहीं थी, जियोग्राफी ऐसी कुछ भी नहीं थी। यही एक मुख्य वजह भी बन जाती है कि अंग्रेज़ों ने भारत को आसानी तरीके से क्या करा, गुलाम बना लिया। इंडिया में क्या पढ़ा जा रहा है, रिलीजन पढ़ा जा रहा है, ठीक है, फिलोसॉफी पढ़ी जा रही है, समझ सकते हैं आप, ठीक है। पोएट्री चल रही है, लिटरेचर चल रहा है, इस तरीके की चीज़ें चल रही थी, ठीक है। और अंग्रेज़ों के पास एक hi fi advance advance knowledge है, ठीक है। साइंस हो गया उनके पास, टेक्नोलॉजी हो गई, ठीक है, वो इस तरीके की चीज़ों को पढ़ रहे हैं, ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है, शिप बिल्डिंग पढ़ रहे हैं, कैसे शिप बनाना है उस तरीके की चीज़ों को पढ़ रहे हैं, तोप बनाना सीख रहे हैं, ठीक है, टैंक बनाना यानी तोप बनाना, मशीन गन, इस तरीके की चीज़ें, हथियार बनाना सीख रहे हैं। तो बताइए कि जब ये अंग्रेज़ इतनी हाई फाई एडवांस नॉलेज से नॉलेज से भारत में घुसे हैं और भारत की जो शिक्षा की व्यवस्था है वो इस तरीके की रिलीजन, फिलोसफी, लिटरेचर, पोइट्री, इन सारी चीज़ों पे टिकी हुई है, तो इस तरीके इस तरी इसलिए क्या होता है, इस तरीके से अंग्रेज़ों ने क्या करा, बहुत आसानी से हिंदुस्तानियों को नीचा दिखाया और ग़ुलाम बनाने में सफल हुए, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात बताई जा रही है। वैसे भी आप देखें तो आज़ादी के बाद 1947 के बाद, ठीक है, हमारे देश में जैसे आईआईटी हो गया, ठीक है, ये जो नीट पहले तो एपीएमटी के नाम से हुआ करता था, ठीक है, एआईपीएमटी, यानी ये जो एमबीबीएस डॉक्टर बनते हैं, आप समझ सकते हैं इसको, ठीक है, ये सब आईआईटी हो गया, एमबीबीएस हो गया, उसके बाद इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस हो गया, यानी ये सारी चीज़ों ने क्या करा है भाई, हमारे देश में साइंस और टेक्नोलॉजी को, और आपका ये इसरो हो गया, इन सारी चीज़ों ने क्या करा है कि हमारे देश में साइंस और टेक्नोलॉजी को ज़्यादा बढ़ावा दिया है, ठीक है। नहीं तो आज़ादी के पहले क्या था, कुछ नहीं था। जो भी अंग्रेज़ यहाँ पर आए थे जिस हथियार के साथ, जिस बुद्धि ज्ञान के साथ, तो आसानी से वो क्या कर सकते थे, Mughal Empire को धीरे धीरे खदेड़े और क्या करें, भारत को गुलाम बना लिए, ठीक है। उसके बाद आप देखिए सोसाइटी, तो सोसाइटी आप देख सकते हैं कि वर्ण व्यवस्था तो थी, ठीक है, वर्ण व्यवस्था, वर्ण सिस्टम आप समझते हैं ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ठीक है। उसके बाद भी हिंदुओं में क्या था, सब कास्ट भी मौजूद थी और ये अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके की व्यवस्था थी। जैसे आप समझ सकते हैं, ठीक है, किसी को बनिया कहा जाता था, ठीक है, कोई व्यापारी है या व्यापार कर रहा है तो बनिया है, कोई तेल बेचने का काम कर रहा है तो वो तेली हो जाता था, ठीक है, कोई कपड़े धो रहा है तो वो क्या हो गया, धोबी हो गया, ठीक है। अब आप आज भी देख सकते हैं कि 2021 में भी ये सारी जो जातिगत व्यवस्थाएँ मौजूद हैं आज भी, ठीक है। हालाँकि कागज़ों में देखा जाए सरकार के तौर तरीके पर इसको बढ़ावा नहीं दिया जाता है, लेकिन फिर भी लोग जब इसको एक्सेप्ट करें तब तो, ठीक है। हालाँकि आर्टिकल 15, ठीक है, आर्टिकल 15 ये जो गवर्नमेंट का आर्टिकल है कि रेस, रिलीजन, कास्ट, ठीक है, इन सारी चीज़ों के दम पर जो भेदभाव किया जाता है, बलबूते पर भेदभाव किया जाता है, वो गवर्नमेंट नहीं करेगी और ना ही किसी को करने देगी, और ये आपका फंडामेंटल राइट बन चुका है, ठीक है। इसके नाम पर एक फिल्म भी बनी है, खैर ये सब मैंने इसे बता दिया। तो देखिए यहाँ पर जैसे कि बताया जा रहा है है ना, यही बात आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हिंदुओं में सब कास्ट भी थी और अलग-अलग जगहों पे भाई ये अलग-अलग तरीके से इसको बुलाया जाता था। ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदुओं में, मुस्लिमों में भी, ठीक है, मुस्लिमों में भी आप देख सकते हैं कि कोई शिया है मुस्लिम, ठीक है, कोई सुन्नी मुस्लिम है, ठीक है, और उस तरह से कोई ईरानी मुस्लिम है, कोई अफगानी मुस्लिम है, कोई दुरानी मुस्लिम है, ठीक है। तो यानी मुस्लिमों में भी अलग-अलग तरीके की जातिगत व्यवस्थाएं मौजूद थी, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है भाई, आप समझ जाओ, आपका ये जो देश रहा, राजा आपका ठहरा वीक, और आप अपने में ही छोटे-छोटे टुकड़ों में, जातियों में, धर्म में, कर्मकांड में बटे हुए हैं, ठीक है। तो जो बाहर के अंग्रेज़ आएंगे, ठीक है, राजे रजवाड़ों में बटे हुए हैं, ठीक है, भारत जैसी कोई भावना है ही नहीं कि ये हमारा देश है, ये हमारा इंडिया है, राष्ट्रवाद के, नेशनलिज्म की कोई भावना ही नहीं है, ठीक है। तो जो बाहर के जो ब्रिटेन वाले आएंगे, अंग्रेज़ आएंगे, वो आसानी से क्या करेंगे, भारत पे गुलाम तो बनाएंगे ही, ठीक है। मेरे ख्याल से बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। ये वाला पॉइंट आप ज़रूर ध्यान रखेंगे और अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। आप देखिए आर्ट, आर्ट, आर्किटेक्चर और कल्चर के बारे में, तो भाई देखिए ये जो असफुद्दौला साहब दिख रहे हैं ना, ठीक है, इन्होंने क्या करा, बड़ा इमाम बाड़ा बनाया लखनऊ में, ठीक है। आप लखनऊ यदि गए हो तो देख सकते हैं, मैं गया हुई हूँ, ठीक है, मैंने इसको देखा लखनऊ को, लखनऊ में यहाँ पे बड़ा इमाम बाड़ा को, ठीक है। तो ये असफुद्दौला साहब क्या हैं, बड़ा इमाम बाड़ा को बनाए हैं, ठीक है। कब, 1784 में। PCS वगैरह में तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि बड़ा इमाम बाड़ा किसने बनवाया, असफुद्दौला ने बनवाया था, ठीक है। उसके बाद आप देखिए तो सवाई जय सिंह है भैया, इन्होंने क्या करा, पिंक सिटी ऑफ जयपुर बनाया। आप जब जयपुर जाएंगे, मैं जब गया था, ठीक है, तो मैंने देखा, हालांकि जयपुर तो मैं कई बार गया हूँ, तो जब जयपुर आप जाके देखेंगे तो वहाँ के जो मकान होते हैं वो ऑलमोस्ट पिंक कलर के ही होते हैं, ठीक है। इसीलिए हम लोग इस जयपुर को क्या कहते हैं, पिंक सिटी कहते हैं, ठीक है। तो सवाई जय सिंह ने भाई क्या करा, पिंक सिटी ऑफ जयपुर बनाया और साथ में 5 एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी भी बनवाए, ठीक है। यानी कि 5 जगहों पे ये थोड़ा सा एस्ट्रोनॉमिकल टाइप की रिसर्च करें या खोज कहें, उस तरीके की चीज़ों में ये सवाई जय सिंह थोड़ा इस इनका क्या था, झुका हुआ था विचार, ठीक है। तो इसलिए क्या करें, इन्होंने 5 जगहों पे बनवाए। ये जगहों के नाम ज़रूर आप याद रखेंगे, दिल्ली, जयपुर, मथुरा, बनारस, उज्जैन, ठीक है। ये प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अभी मेरे पास क्वेश्चन तो है नहीं, लेकिन मैं बता दूं क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है कि जो सवाई जय सिंह थे, ठीक है, वो एस्ट्रोनॉमी में इंटरेस्टेड थे, ठीक है। तो ये बात सही है, आगे मेरे ख्याल से बात सही है समझ में, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कुछ पेंटिंग स्कूल निकल के आए, ठीक है, जैसे कंगरा आ गया, राजपूताना हो गया, ठीक है। और उसके साथ आप देखिए तो नॉर्दर्न इंडिया में भाई क्या है, उर्दू लैंग्वेज का विकास हुआ, ठीक है। कविताएं लिखनी लिखी या बोली या सुनाई जाना शुरू हो गई और कुछ उर्दू कवि निकल के आए, जैसे मीर आ गए, सौदा आ गए, नाजिर आ गए। मिर्ज़ा गालिब साहब को तो कौन जानता है, कौन नहीं जानता है, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब साहब को तो कौन नहीं जानता है। इश्क ने निकम्मा कर दिया, ठीक है, सुने ही होंगे आप, इश्क ने निकम्मा कर दिया, नहीं तो हम भी थे आदमी बड़े काम के। मेरे ख्याल से इसी तरीके की बात है, ठीक है। तो मिर्ज़ा गालिब साहब हैं, ये लोग उसी समय की कब बात हो रही है, एटीन सेंचुरी में ही ये लोग निकल कर आए थे, ठीक है। उसके बाद आप देखिए तो कुछ क्षेत्रीय भाषा भी विकास करी, ठीक है। क्षेत्रीय भाषा रीजनल लैंग्वेज माने क्या है, जैसे एक लोकल लैंग्वेज बोल सकते हैं, थोड़े से जगहों पे जो लैंग्वेज निकल कर आती है, ठीक है। और तमिल लैंग्वेज का भी विकास हुआ, ठीक है। और भैया यहाँ पे कुछ सितार पोइट्री जैसी भी चीज़ें बाहर निकल कर आई हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। तो चैप्टर ये हम लोगों का क्या है, ख़त्म हो गया। इसके बाद हम लोग अगले चैप्टर में, अच्छा उसके पहले मैं एक चीज़ दिखा दूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन है, आप देख लें थोड़ा सा। देखिए ये एक क्वेश्चन है, ये प्रीलिम्स में, ठीक है, यूपीएससी के प्रीलिम्स में 2003 में पूछा गया है। देखिए सवाल को पढ़ते हैं फिर देखते हैं कि कैसा लग रहा है। Maratha emerge as the strongest native power in India after the decline of Mughal empire, ठीक है। जैसा कि पिछली वाली वीडियो क्लास में मैंने बताया था कि जो मराठा थे ये यदि 1761 में, ठीक है, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में पूरी तरीके से नहीं हराए गए होते, ठीक है, कौन हरा दिया था भैया, नादिर शाह या अहमद शाह अब्दाली ने हराया था, ठीक है। अब ये कमेंट सेक्शन में मुझे आप बताएंगे, ठीक है। तो जब ये नहीं हराए गए होते, ठीक है, 1761 में, तो भैया मराठा क्या थे, बहुत ही ताकतवर निकल कर आए थे। और सही बात है, आपके नेटिव पावर, ठीक है, इंडिया में निकल कर आई थी Mughal Empire के ख़त्म होने के बाद। तो आप समझ सकते हैं कि ये क्या है, पहला पॉइंट तो सही हो गया, ठीक है। तो देखिए पहला पॉइंट सही है, तो पहला पॉइंट सही होने के बाद यहाँ ऑप्शन देखिए तो ये ए क्या है, फॉल्स दिख रहा है, तो ये ऑप्शन तो कट हो गया। उसके बाद क्या कह रहे हैं कि Maratha were first to have clear concept united India. अरे भाई ये जब बात एटीन सेंचुरी की करी जा रही है, अभी मैंने आपको बता दिया कि उस समय हमारा जो देश है वो छोटे मोटे टुकड़ों में बहुत बटा हुआ है। राजपूत अलग हैं, अवध का नवाब अलग हो गया, ठीक है, बंगाल का नवाब अलग हो गया, और आपके इस तरीके के मराठा साहब अलग हो गए। यानी सारे राजे रजवाड़े रियासतें अपना अपना देख रही हैं, भारत जैसी विचारधारा ही नहीं है। यदि भारत जैसी भावना होती, हमारी हमारी अपने देश जैसी भावना होती, तो अंग्रेज़ इस भारत को गुलाम नहीं बना पाते, ठीक है। तो यूनाइटेड इंडियन, ठीक है, यूनाइटेड इंडियन या फिर हम लोग कहें कि एक अखंड भारत बनाने की जो बात है वो मराठा की तो थी नहीं, ठीक है। तो आर कैसा हो गया आपका, फॉल्स हो गया, यानी कि ए ट्रू है, आर फॉल्स है, ठीक है। तो ए ट्रू हो गया और आर फॉल्स हो गया, यानी ऑप्शन सी चला जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहाँ पे, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। देखिए ये 2018 में पूछा है, ठीक है। देखिए ये क्या कह रहा है कि जो the staple commodities of export by the English East India Company from the Bengal in the middle eighteen century, ये कह रहा है कि एटीन सेंचुरी में, देखिए अभी इसी चैप्टर में हम लोगों ने इसको पढ़ा था, ठीक है, इसीलिए मैंने सोचा कि इस क्वेश्चन को यहीं पे डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब देखें कि एटीन सेंचुरी में कह रहा है कि बंगाल से कौन कौन सी चीज़ें ले जाई जाती थी, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ से कौन कौन सी चीज़ें क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे, ले जाते थे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि भैया यहाँ पे ये कुछ दिख रहा है क्या, ये जिंक लेड दिख रहा है इसमें, ये तो कट गया, ठीक है।
उसके बाद आप देखें तो यहाँ टी दिया है, टी मेनली कहाँ से जाता था, आसाम से जाता था, ठीक है, आसाम से, और ये बंगाल दे रहा है तो ये ऑप्शन भी कट गया, ठीक है। उसके बाद आप देखें तो ओपियम इसमें भी दिया है, ओपियम इसमें भी दिया है, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पे कॉटन सिल्क भी दिया है, इसके पहले अभी मैंने बताया था, ठीक है, कॉटन सिल्क। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो गया, ये वाला हो गया, ठीक है, ऑप्शन डी। मेरे ख्याल से बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना, ठीक है, रहने दिया जाए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, and God bless you all, ठीक है।